दोस्तों मैंने एस एस एल हाइब्रिड और Q Q E M T four को मिला के एक सेटअप बनाया है, जिसका उपयोग हमें फाइव मिनट के टाइम फ्रेम पे करना है। ये हमें बेस्ट जो है फाइव मिनट के टाइम फ्रेम पे हमें इस बेस्ट मिलता है। ठीक है दोस्तों, अब आइए दोस्तों देखते हैं कि इसकी सेटिंग हमें किस प्रकार से लगानी है। तो जो एस एस एल हाइब्रिड है उसकी सेटिंग में हमें क्या करना है, सबसे पहले इनपुट में जाना है। इनपुट में ये तीनों चीज़ें टिक कर देनी है, स्लो बेस लाइन सौ एस एस एल वन सौ ए टी आर बैंड, तो ये तीनों हमें टिक करना है। फिर ए टी आर पीरियड हमें फाइव करना है। उसके बाद हमें क्या करना है, S S L one base line length के हमें थर्टी फोर कर देनी है। ठीक है, उसके बाद S S L two length हमें फाइव करना है और एग्जिट लेंथ हमें ट्वेंटी फाइव करना है। ठीक है, इतनी सी दोस्तों यहाँ पे इस तरफ सेटिंग है, बाकी इसको अनटिक कर देना है। अब आइए दोस्तों देखते हैं स्टाइल में हमें क्या कर लगाना है। स्टाइल में हमें कैंडल साइज़ और एग्जिट एरो हमें एग्जिट कर देना है, अनटिक कर देना है। उसके बाद एम ए बेस लाइन को टिक करना है, एस एस एल वन को टिक करना है, कलर बार को हमें हटा देना है। उसके बाद बेस लाइन अपर चैनल को हमें टिक करना है, बेस लाइन लोअर चैनल को हमें टिक करना है। बाकी जो इतनी चीज़ें हैं सारी डाउन साइड की हमें हटा देनी है। उसके बाद दोस्तों इसको हमें सेव कर देना है। ठीक है, अब हम देखते हैं कि हमें क्यू क्यू ई का किस प्रकार से सेटिंग करना है। Q Q E M T four की जो सेटिंग है वो हमारी रहेगी। आर एस आई लेंथ हमें सिक्स करना है, उसके बाद R S I smooth length हमें फाइव करना है और थ्रेशोल्ड जो है हमें फोर कर देना है। ठीक है, बाकी तीनों चीज़ों पे हमें जो है टिक कर देना है लास्ट में। और स्टाइल में जाके हमें क्या करना है, स्टाइल में हमें दोस्तों सारी चीज़ें टिक रहने देनी है। ठीक, सारी चीज़ों में टिक करना है, केवल ये बार कलर को अनटिक करना है और बैकग्राउंड को हमें क्या कर देना है, अनटिक कर देना है। ठीक, लास्ट की ये तीनों चीज़ें अनटिक कर देनी है। उसके बाद हमें इसको सेव कर देना है। इतनी सी दोस्तों सेटिंग है। अब आइए देखते हैं कि हमें ट्रेड कब लेना है। तो दोस्तों कॉपी और पेन लेके आप लोग जो है लिख लीजिए कि ट्रेड कब लेना है और कब नहीं लेना है। तो दोस्तों हमें ट्रेड जो है तब लेना है जब हमारी एम टी फोर जो है Q Q E M T four जो लाइन है वो जीरो लाइन के नीचे आ जाए और हमें ये सिंबल मिल जाए। ठीक है, यानी कि ये हमारा जो नीले कलर का सिंबल है, ये सिंबल है कि ये जो है बेस लाइन के नीचे आ गई है, यानी कि जीरो लाइन के नीचे आ गई है और हमें Q Q E M T four buy का सिग्नल दे रहा है। और उस समय क्या होना चाहिए, हमारी जो S S L hybrid moving average है इसे ये क्या होना चाहिए हमारा, ये हमारा रेड होना चाहिए। ठीक, तो इसने भी हमें जो है यहाँ पे भी S S L hybrid red हो गई हमारी और क्यू क्यू ई ने हमें जो है सिग्नल दिया है, तो हमें यहाँ पे ट्रेड ले लेना है। ठीक है, जो क्यू क्यू ई की लाइनें हैं वो दोनों लाइनें क्या होनी चाहिए, जीरो लाइन के नीचे होनी चाहिए। तो यहाँ पे हमें ट्रेड लेना है और इसी कैंडल के हाई लो को हमें मार्क करना है। ठीक, यहाँ पे इस कैंडल ने दिया है, ठीक है, ये कैंडल, तो इस कैंडल के हाई लो को हमें क्या करना है, मार्क कर लेना है। हाई का हमारा स्टॉप लॉस रहेगा और लो ब्रेक होने पे हमें क्या करना है, ट्रेड लेना है, ठीक है। तो ये हमारा स्टॉप लॉस हो गया, बयालीस हज़ार सात सौ छियासी का स्टॉप लॉस हो गया और बयालीस हज़ार सात सौ तिरसठ के नीचे हमें ट्रेड लेना है, ठीक है। अब दोस्तों हमें एग्जिट कब करना है, एग्जिट के लिए हमें क्या करना है, हमें वेट करना है जब क्यू क्यू ई की जो ग्रीन लाइन है, ठीक है, ग्रीन लाइन है, उसको हमें क्या करना है, जब वो एक दूसरे को क्रॉस कर देंगी तो हमें वहाँ पे अपने ट्रेड से एग्जिट कर लेना है या प्रॉफिट को बुक कर लेना है, या फिर हमें वेट करना है जो एस एस एल हाइब्रिड जो लेंथ है चैनल है उसका क्या होना चाहिए, अगर वो ग्रीन बन जाता है तो हमें अपने प्रॉफिट को बुक करना है, ठीक। अब दोस्तों यहाँ पे अब नेक्स्ट ट्रेड हमें कब लेना है, यहाँ पे ये मार्केट हमारा क्या है, एस एस एल हाइब्रिड क्या है, यहाँ पे ये ग्रीन बन गया, ठीक है। लेकिन यहाँ पे हम देखते हैं कि हमारी जो क्यू क्यू की जो लाइनें हैं वो जीरो लाइन के नीचे हैं, तो हमें यहाँ पे ट्रेड नहीं लेना है, ठीक है दोस्तों। हमें बेस्ट ट्रेड तभी मिलेगा जब हमारे दोनों सेटअप एक साथ जो है बाई और सेल का सिग्नल देते हैं, ठीक। यहाँ पे हमें कुछ नहीं करना है क्योंकि हमारी जो है क्यू क्यू की लाइन जो है क्रॉस ओवर जो है जीरो लाइन के नीचे हुआ, तो वहाँ पे हमें कुछ नहीं करना है, ठीक है। फिर उसके बाद फिर से हम देखते हैं, फिर से हमें ये ट्रेड मिला है आज का, ठीक है, पच्चीस तारीख का। पच्चीस तारीख को फिर से हमें क्या मिला, एक सिग्नल मिल गया, ठीक है। ये हमारा सिग्नल कैंडल हो गया, क्रॉस हो गया signal candle. Q Q E M T four के नीचे क्या है, हमारी जो क्यू क्यू ई की लाइन है वो जीरो लाइन के नीचे आ गई है, तो हमें क्या करना है, इसी चैनल के हाई लो को हमें क्या करना है, मार्क करना है, ठीक। इसके लो को हमें मार्क करना है। अगर कैंडल जो है सौ पॉइंट से बड़ी है तो फिफ्टी पॉइंट का हमें एस एल लगाना है और हमें ट्रेड में नेक्स्ट ट्रेड पे एंट्री करनी है, ठीक है। नेक्स्ट कैंडल ने इसको जो है ब्रेक कर दिया तो हमें एंट्री करनी है। और उसके बाद दोस्तों में प्रॉफिट कैसे बुक करना है, जब Q Q E M T four की लाइन एक दूसरे को क्रॉस कर देती है या फिर हमारा जो है S S L S S L hybrid जो है चैनल हमारा ग्रीन बन जाता है। तो यहाँ पे हमारा हाइब्रिड चैनल ग्रीन बन गया और क्यू क्यू ई ने भी यहाँ पे लगभग क्रॉस ओवर दे दिया है, तो यहाँ पे हमें प्रॉफिट को बुक कर लेना है। अब फिर नेक्स्ट एंट्री दोस्तों में कब करनी है, यहाँ पे ये एस एस एल हाइब्रिड जो है ये हमारा ग्रीन बना है, लेकिन हमारी क्या है क्यू क्यू ई क्या है जीरो लाइन के नीचे है, तो हमें ट्रेड नहीं लेना है। फिर से यहाँ पे पुट साइड का दिया है तो फिर से हमें ट्रेड नहीं लेना है, ठीक है। फिर से ये हमारा ग्री ग्रीन बना है, लेकिन हमारा Q Q E M T four क्या है जीरो लाइन के नीचे है, तो हमें कॉल साइड में ट्रेड नहीं लेना है, ठीक। तो इस तरह से दोस्तों पूरा दिन निकल जाता है, ठीक है। तो अब ट्रेड हमारा कब बना था, ये क्यू क्यू ई हमारा जो है जीरो लाइन के ऊपर आ गया है, तो यहाँ पे ये ग्रीन बना है। और इसके बाद हमें क्या करना है, इसी कैंडल का हाई लो मार्क करना है। कैंडल का अगर हाई तीन कैंडल में ब्रेक हो जाता है तो हमें ट्रेड लेना है, नहीं ब्रेक होता है तो फिर नहीं लेना है, ठीक। फिर दोस्तों यहाँ पे हम देखते हैं कि यहाँ पे हमारा फिर से एक सेटअप बना, तो यहाँ पे जैसे ही जीरो लाइन के नीचे आई तो इसी कैंडल पे हमें क्या करना है, ट्रेड ले लेना है, ठीक है। तो और हम थोड़ा देखते हैं पीछे बाइंग साइड का, हम देखते हैं कि हमें किस तरह से ट्रेड लेना है। अभी दोस्तों यहाँ पे हम देखते हैं जैसे ये है, यहाँ पे ये हमें हमारे S S L hybrid channel ने जो है बाई का सिग्नल दिया है, लेकिन हमें बाई नहीं करना है, ठीक, क्योंकि हमारी जो है Q Q E M T four जो है जीरो लाइन के नीचे है। तो अब आइए देखते हैं कि बाई साइड हमें किस तरह से, अब दोस्तों हम बाई साइड का देखते हैं कि हमें किस तरह से ट्रेड लेना है। जैसे हम यहाँ पे देखते हैं कि हमारा एस एस एल चैनल जो है वो ग्रीन बन गया है, लेकिन हमारा क्या है Q Q E M T four की लाइन जो है जीरो लाइन के नीचे है, ठीक है। तो अभी हमें ट्रेड नहीं लेना है, ठीक। हमें ये सिग्नल मिल गया कि मार्केट जो है अब जा सकती है, लेकिन हमारा क्यू क्यू ई क्या है जीरो लाइन के नीचे है, तो हमें ट्रेड नहीं लेना है। यहाँ पे हमारा क्यू क्यू ई जो है जीरो लाइन के ऊपर आता है और यहाँ पे हमें जो है बाई का सिग्नल जनरेट होता है हमारा यहाँ पे क्लियर, ठीक है। तो यहाँ पे हम देखते हैं कि हमारा क्यू क्यू ई भी जो है हमारा बाई का सिग्नल देता है, तो इसी कैंडल के हाई लो को फिर से हमें क्या करना है, मार्क करना है। जैसे यहाँ पे हमारे क्यू क्यू ई ने जो है बाई का सिग्नल दिया है, जीरो लाइन के ऊपर आया है, तो इस कैंडल के हाई लो को हमें क्या करना है, मार्क कर लेना है, ठीक है। अब इस कैंडल का हाई जब ब्रेक होगा तो हमें ट्रेड लेना है, ठीक। यहाँ पे जैसे अगर मार्केट कोई रेंज बनाती है तो हमें फिर उस रेंज के हाई लो को मार्क कर लेना है। अब यहाँ पे दोस्तों क्यू क्यू जीरो लाइन के ऊपर आती है, फिर से नीचे चली जाती है, फिर से मार्केट इस कैंडल पे जो है फिर से ऊपर आती है, ठीक है। तो अब हमारे लिए क्या हो गया, ये ग्रीन कैंडल इंपॉर्टेंट हो गया, ठीक। तो ये हमारे लिए ये ग्रीन कैंडल इंपॉर्टेंट हो गया। यहाँ पे जीरो लाइन के नीचे आई, तीन कैंडल के अंदर इसका हाई ब्रेक हो गया, तो हमें ट्रेड लेना है। दोस्तों फिर से हमें प्रॉफिट कब बुक करना है, प्रॉफिट हमें तब बुक करना है जब हमारी क्यू क्यू ई जो है एक दूसरे को क्रॉस ओवर कर दें, या फिर हमारी जो है S S L S S L channel hybrid जो है वो रेड बन जाता है, ठीक है। तो यहाँ पे हमें अपने प्रॉफिट को बुक कर लेना है। दोस्तों बहुत ही अच्छा सेटअप है। और दोस्तों आइए आप लोग देख लीजिए कि आपको जो है ट्रेड कब नहीं लेना है, ठीक है। यहाँ पे जैसे पुट साइड नीचे जा रही है मार्केट, ठीक है, यहाँ पे हमें बाई नहीं करनी है, ठीक है। यहाँ पे सेटअप के अनुसार हमें बाई नहीं करनी, क्योंकि यहाँ पे क्या है मार्केट की प्राइस जो है S S L L channel है उसके नीचे है, ठीक है। तो हमें यहाँ पे बाई नहीं करनी है, ठीक है। फिर से हमें बेस्ट ट्रेड कब मिलेगा, यहाँ पे दोस्तों देखते हैं, ठीक है। यहाँ पे जैसे क्या हुआ, मूविंग एवरेज ने यहाँ क्रॉस ओवर दिया और हमारे लिए क्या है जीरो लाइन के ऊपर हमें क्या चाहिए, एम्प्टी लाइन की। तो यहाँ पे एम्प्टी Q Q M T four क्या है, जीरो लाइन के ऊपर आ गया, तो यहाँ पे हमें इसके हाई लो को हमें क्या करना है, मार्क कर लेना। हाई अगर तीन कैंडल के अंदर ब्रेक होता है तो हमें ट्रेड लेना है, कैंडल बाई कैंडल अपने प्रॉफिट को बुक करते रहना है। या फिर हमारी जो है जब Q Q E M T four जो है एक दूसरे को क्रॉस करती हैं दोनों लाइनें, तो हमें अपने प्रॉफिट को बुक करना है। दोस्तों यहाँ पे भी हम देखते हैं हमें जो है बेस्ट ट्रेड मिला, ठीक है। यहाँ पे हमारा जो है S S L S S L channel भी हमें जो है सेलिंग का सिग्नल दे रहा है और हमारे जो है Q Q E M T four की लाइन जो है वो जीरो लाइन के नीचे आ गई, तो यहाँ पे भी हमें एक अच्छा ट्रेड मिला है। तो दोस्तों इस सेटअप पे इसी तरह से ट्रेड लिया जाता है और यहाँ पे हमें ट्रेड नहीं लेना है, ठीक है। यहाँ पे जैसे हमारा एस एस एल चैनल जो है वो ग्रीन है, लेकिन हमारी क्या है Q Q M T four क्या है जीरो लाइन के नीचे है, तो हमें ट्रेड नहीं लेना है, ठीक है। हमें दोनों जब एक साथ सिग्नल देंगे तो हमें जो है बेस्ट ट्रेड मिलेगा, ठीक है। तो इस तरह से दोस्तों जो है किया जाता है। यहाँ पे देखिए हमारी क्या है S S S L channel जो है वो रेड बन गई है और उसके बाद हमें क्या मिला है, यहाँ पे हमें Q Q E M T four भी जीरो लाइन के नीचे आ गई, तो ये हमारे लिए बेस्ट सेटअप बन गया, यहाँ पे हमें ट्रेड मारना है, ठीक है। तो इस तरह से दोस्तों जब हमारे Q Q E M T four और S S L hybrid channel जो है वो एक साथ बाई और सेल का सिग्नल देते हैं तो हमें जो है कॉल बाई और सेल करना है। स्टॉक में भी इसको हम फाइव मिनट में यूज़ कर सकते हैं। और दोस्तों अगर ये सेटअप आपको अच्छा लगता है तो अपने दोस्तों और मित्रों के साथ ज़रूर शेयर करिएगा और आप लोग कॉपी और पेन जरूर ले ये नोट कर लीजिएगा कि आपको ट्रेड कब नहीं लेना है। अगर हमारा क्यू क्यू बाई का सिग्नल दे रहा है और, और S S L hybrid channel उसकी अगर लाइनें जो है रेड है तो हमें जो है बाई नहीं करना है। जब दोनों एक साथ देंगे बाई का सिग्नल तो हमें बाई करना है और जब दोनों एक साथ सेल का सिग्नल देंगे तो हमें सेल करना है। अगर हमारा जो है S S L hybrid channel जो है अगर वो हमें सेल का सिग्नल दे रहा है और हमारा जो है क्यू क्यू ई अगर जीरो लाइन के ऊपर है तो हमें क्या करना है, सेल नहीं करना है। तो दोस्तों इतना सा रूल है, अगर आप इस रूल को फॉलो करेंगे तो आपको बहुत ही अच्छा प्रॉफिट होगा। टाइम फ्रेम में फाइव मिनट का उपयोग करना है। तो वीडियो अच्छी लगे तो अपने दोस्तों और मित्रों के साथ जरूर शेयर करिएगा। दोस्तों मेरा कोई पेड कोर्स नहीं है, मेरा कोई पेड चैनल नहीं है, मैं मार्केट को हमेशा same by candle stop loss के साथ ट्रेडिंग करता हूँ या सिग्नल कैंडल के स्टॉप लॉस का हाई और लो का स्टॉप लॉस लगा के ट्रेडिंग करता हूँ। अगर ये सारी चीज़ें आपको सीखनी है तो आप हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, जहाँ पे मैं स्टडी के लिए जो है आपके लिए चार्ट को भी पोस्ट करता हूँ, ठीक है दोस्तों। तो आप जो है हमारे टेलीग्राम चैनल को भी ज्वाइन कर सकते हैं, यूट्यूब चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं अपकमिंग वीडियो देखने के लिए। तो मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में। Have a great day, thanks for the watching video, may God bless all of you.